हेलो ऑल। इस लेक्चर में हम देखते हैं कि इकोनॉमिक्स की ब्रांचेस कौन कौन सी होती हैं। और ये आपका जो पहला चैप्टर है Micro Economics के अंदर और Macro Economics के अंदर जो पहला चैप्टर है उस उन दोनों चैप्टर्स के अंदर डिफरेंस दिया हुआ है Micro Economics और Macro Economics के अंदर। तो Micro Economics और Macro Economics में क्या डिफरेंस है? देखो, माइक्रो एक माइक्रोस्कोप होता है। माइक्रोस्कोप क्या होता है? बहुत छोटी छोटी चीजों को देखने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट होता है उसको माइक्रोस्कोप बोलते हैं। तो माइक्रो का मतलब होता है छोटा और मैक्रो का मतलब समथिंग बिग। तो यानी कि जब इकोनॉमिक्स के अंदर बहुत छोटी छोटी चीजों के ऊपर हम स्टडी करते हैं तो वो Micro Economics हम बोलेंगे उसको सब्जेक्ट। और जब हम बड़ी बड़ी चीजें मतलब एक कंट्री के लेवल पे या एक पूरी दुनिया के लेवल पे जब हम बातें करते हैं तो हम उसको बोलेंगे Macro Economics. ठीक है। तो देख देखते हैं कि इसमें क्या मतलब है इन दोनों का। तो Micro Economics का मतलब होता है कि आप एक कंज्यूमर के बारे में बात कर रहे हो और एक प्रोड्यूसर के बारे में बात कर रहे हो, या एक फर्म बोलो, प्रोड्यूसर बोलो, फर्म बोलो, बात एक ही है। और या फिर एक इंडस्ट्री के बारे में बात करते हैं तो इंडस्ट्री क्या हो गया, जैसे ऑटो इंडस्ट्री होता है, टेलीकॉम इंडस्ट्री होता है। ठीक है। तो यानी कि जब इंडस्ट्री के बारे में बात करते होते तो हम एक यूनिट के बारे में तो बात नहीं करते, लेकिन पूरी इंडस्ट्री के बारे में बात करते हैं। ठीक है, तो वो भी हम माइक्रो में ही उसको काउंट करते हैं। तो Micro Economics की डेफिनेशन क्या है? Micro Economics की डेफिनेशन है, it is that branch of economics it is that branch of economics in which economic problems, of course economics होता क्या है? Economics is the study of economic problem, ये भी हमने पढ़ा हुआ है। ठीक है, और इकोनॉमिक प्रॉब्लम होती क्या है? Economic problem is the problem of choice. ठीक है, और प्रॉब्लम ऑफ चॉइस क्यों क्रिएट होती है? Because resources are scarce and wants are unlimited and resources have alternative uses. तो ये ये चीजें तो हम पहले ही पढ़ चुके हैं। तो इकोनॉमिक्स का मतलब ही है इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स को स्टडी करना। ठीक है, तो Micro Economics में हम इकोनॉमिक प्रॉब्लम को स्टडी करते हैं। कैसे स्टडी करते हैं? Study considering small economic units like individual consumer, individual producer, individual firm और इंडस्ट्री। तो देखो आपके जो चैप्टर है डिमांड, तो डिमांड का जो चैप्टर है आप कंज्यूमर के बारे में बात करते हो, आप एक कंज्यूमर बन जाते हो, क्योंकि डिमांड में हम क्या पढ़ते हैं कि प्राइस बढ़ेगा, प्राइस बढ़ेगा तो डिमांड आप कम करोगे उस चीज की, उस चीज को कम खरीदोगे, और प्राइस किसी चीज का कम हो जाएगा तो आप उस चीज को ज्यादा खरीदोगे, डिमांड बढ़ जाएगी। ऐसे ही जब सप्लाई के बारे में पढ़ते हैं तो एक प्रोड्यूसर के बारे में बात पढ़ते हैं, एक एक प्रोड्यूसर के बारे में पढ़ते हैं। तो जैसे जैसे कोई चीज महँगी हो जाएगी, जो बेचने वाला वो तो ज्यादा बेचना चाहेगा तो सप्लाई बढ़ जाती है। ऐसे ही अगर प्राइस किसी से कम हो जाता है तो सप्लायर क्या बोलेगा कि ये चीज़ नहीं बेचते, इसमें जो पैसा लगाया है उससे वो चीज़ बेचते हैं जो ज़्यादा महंगी है। ठीक है, तो प्राइस और सप्लाई में पॉजिटिव रिलेशन होता है, ये हम पढ़ेंगे सप्लाई के चैप्टर में, और प्राइस और डिमांड में नेगेटिव रिलेशन होता है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें क्या है, हम एक एक खरीदने वाला, एक कंज्यूमर के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ते हैं, एक प्रोड्यूसर के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ते हैं, या फिर एक फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ते हैं। तो ये सारी चीजें क्या है, Micro Economics के अंदर आती हैं, और ये सारे आपके चैप्टर्स के नाम भी हैं। ठीक है, और Macro Economics में हम क्या करते हैं, it is that branch of economics in which economic problems are studied at the level of economy as a whole. तो यानी कि Macro Economics के अंदर जब आप पढ़ोगे, उसकी बुक देखोगे, उसमें चैप्टर्स के नाम ही है, aggregate demand, aggregate supply, fiscal policy, government budget का एक चैप्टर है उसमें फिस्कल पॉलिसी पढ़ते हैं हम, एक बैंकिंग का चैप्टर है उसमें मॉनेटरी पॉलिसी पढ़ते हैं। तो बैंकिंग का जो सिस्टम होता है एक कंट्री के अंदर, हम एक बैंक की बात नहीं कर रहे, पूरे बैंकिंग सिस्टम की बात कर रहे हैं, तो पूरा बैंकिंग का सिस्टम हम एक कंट्री के लेवल पे बात कर रहे हैं। और इन्फ्लेशन क्या होता है, पूरे कंट्री में जितना महंगाई का रेट है उसको इन्फ्लेशन बोलते हैं। ठीक है, तो इन्फ्लेशन की जब हम बात करते हैं तो भी हम कंट्री के लेवल पे बात करते हैं। एग्रीगेट सप्लाई का मतलब क्या होता है, एक कंट्री के अंदर टोटल सप्लाई। तो जब कंट्री के बारे में बात हो गई तो ये भी मैक्रो कंसेप्ट हो गई। ऐसी एग्रीगेट डिमांड का मतलब क्या है, एक पूरे कंट्री के अंदर टोटल डिमांड, तो ये भी देखो एक कंट्री के लेवल पे बात हो रही है, तो ये भी मैक्रो कंसेप्ट हो गई। ठीक है, तो यहाँ पे एक चीज आपको देखना है कि जो माइक्रो में क्या है, हमने वर्ड इंडिविजुअल यूज किया था, और मैक्रो में, मैक्रो Macro Economics के अंदर जब हम पढ़ते हैं तो हम एग्रीगेट्स के बारे में बात करते हैं। ठीक है, तो आप एक तरीके से इसको डिफरेंशिएट ऐसे भी कर सकते हो कि Micro Economics के अंदर हम इंडिविजुअल यूनिट्स को स्टडी करते हैं, और क्या स्टडी करते हैं, हम इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स को स्टडी करते हैं, और Macro Economics के अंदर हम एग्रीगेट्स को स्टडी करते हैं। तो ये भी एक डिफरेंस का पॉइंट बन जाएगा। तो अब देखते हैं माइक्रो और Macro Economics की proper difference. So micro economics में क्या लिखा हुआ है, it studies economic problems at individual level. और इंडिविजुअल लेवल में क्या आता है, कंज्यूमर आता है, फर्म आता है और इंडस्ट्री आता है। ये तीनों चीजें आपको रटनी है। और मैक्रो में क्या करते हैं, it studies economic problems at the level of the economy as a whole. तो जब मैं गवर्नमेंट की बात करता हूँ कि गवर्नमेंट क्या करेगी, तो गवर्नमेंट क्या करेगी, पूरे कंट्री के लेवल पे डिसीजन लेती है, तो वो यानी कि मैक्रो की बात करता हूँ मैं। और अगर मैं बात करता हूँ कि एक बेचने वाला, एक प्रोड्यूसर या फिर एक फर्म क्या करेगी, ठीक है, या फिर एक कंज्यूमर कैसे रिएक्ट करेगा, प्राइस बढ़े या घटे, इन सब चीज़ों पे, तो मैं Micro Economics के बारे में बात करता हूँ। और Micro Economics क्या है? Concern with the determination of output and prices for an individual consumer, firm और इंडस्ट्री, सेम चीज है। ठीक है, आउटपुट डिटरमाइन होता है या फिर प्राइस डिटरमाइन होता है एक इंडिविजुअल के लिए, तो अगेन इंडिविजुअल वर्ड आ गया। और यहाँ पे Macro Economics क्या है? Basically concern with determination of aggregate output and general price level in the economy. तो general price level in the economy में जो चेंज होता है उसी को तो हम इन्फ्लेशन बोलते हैं। ठीक है, तो जनरल प्राइस लेवल क्या होता है? एक कंट्री के अंदर जो एवरेज प्राइसेस होते हैं उनको जनरल प्राइस लेवल बोला जाता है, और उसी में जो इंक्रीज होगा उसी को हम इन्फ्लेशन बोलेंगे। ठीक है, तो हम से क्या कर रहे हैं, कंट्री के लेवल पे चीजों को स्टडी कर रहे हैं। और अगेन एक कंसेप्ट फिर आ जाती है कि it assume that micro variables remain constant. तो यानी कि जब हम माइक्रो को स्टडी करते हैं तो हम क्या एज्यूम करते हैं कि मैक्रो कांस्टेंट है, और जब मैक्रो को स्टडी करते हैं तो हम एज्यूम करते हैं कि माइक्रो कांस्टेंट है। ठीक है, और इसके लिए हमने एक कंसेप्ट भी पढ़ी थी, एक मैंने वीडियो बनाया था सेपरेटली, एक वर्ड था सेट्रिस पारिबस। ठीक है, तो सेट्रिस पारिबस का मतलब ही ये होता है कि अदर थिंग्स रिमेनिंग कांस्टेंट। तो किसी भी चीज को आप स्टडी करोगे, डिमांड को स्टडी करोगे, ठीक है, तो डिमांड में जब एक स्टडी, एक चीज को स्टडी करते हैं प्राइस को, तो बाकी सारी चीजों को क्या मानते हैं हम, एज्यूम करते हैं कांस्टेंट है। ठीक है, तो अगर आप बाकी चीजों को कांस्टेंट नहीं मानोगे तो उस चीज का इम्पैक्ट आपको पता नहीं चलेगा। ठीक है, तो ये तो एक इकोनॉमिक्स के अंदर एक बहुत बेसिक कंसेप्ट है कि जिस चीज को आप स्टडी कर रहे हो उसके अलावा बाकी सारी चीजों को आप कांस्टेंट मानते हो। तो ये हो गया आपका डिफरेंस Micro Economics और Macro Economics. और Micro Economics में आपकी एक अलग क्लास में सब्जेक्ट है और Macro Economics एक अलग क्लास में है। ठीक है, so that is it for this lecture. Thank you.